जय हिंद, जय भीम, जय मीम। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब जिंदाबाद, साहिबाबाद की जनता जिंदाबाद, Uttar Pradesh की जनता जिंदाबाद। फिर मैं आज आपके बीच सोशल मीडिया के माध्यम से क्यों आप पतंग को वोट दें, इस पे मैं बात करना चाहता हूं। दोस्तों दोस्तों ये मैंने पहले भी कहा आपसे कि ये चुनाव आपके अपने वजूद का है, ये चुनाव अपने आने वाले भविष्य को मजबूत करने का है। और जो हम सबका नेता है, जो हम सबका रहनुमा है, जो चला है बैरिस्टर साहब, और आप उनके बारे में गहराई से आप सोचो, जब देश मेरा गुलाम था उस वक्त एक बैरिस्टर साहब आए थे। वो बैरिस्टर थे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, जिन्होंने अंग्रेजों से हमें आजादी दिलाने का काम किया। फिर दूसरे बैरिस्टर साहब आए, वो संविधान निर्माता बाबा भीमराव अंबेडकर साहब, जिन्होंने आजाद हिंदुस्तान को एक संविधान दिया और उस संविधान में बहुत सारे अधिकार हमें और आपको दिए गए। उस संविधान में अनेकता में एकता का जो मंत्र है वो देने का काम बाबा भीमराव अंबेडकर जी ने किया। हमारा राष्ट्र किस प्रकार मजबूत हो सकता है, और वही राष्ट्र मजबूत हुआ है जिस राष्ट्र में भूखमरी खत्म होता है, जिस राष्ट्र में शिक्षा अग्रणी होता है। लेकिन अफसोस कि इन सत्तर वर्षों में जब से देश आजाद हुई हमारी, तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस हम लोग अभी मना चुके हैं, तब से अब तक उस संविधान की आड़ में बैठकर वो राजनीतिक दल जो संविधान की कसम तो जरूर खाता है कि भारत की एकता अखंडता को अक्षुण्ण रखेंगे, जात पात पे बिल्कुल बात नहीं करेंगे, कोई भेदभाव नहीं रखेंगे, हम काशी से कन्याकुमारी तक हमारा एक होके चलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये लोग हमें और आपको, हम आम हिंदुस्तानियों को ठगने, लुटने, पिटने के अलावा और कुछ नहीं किया हमारे साथ। मुद्दतों बाद भगवान ने, अल्लाह ने एक फिर बैरिस्टर हमें और आपको दिया, वो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब। आप उन्हें गौर से देखें, उनके चाल ढाल को देखें, वो जब बोलते हैं उनकी दिल की आवाज को आप सुने। कहीं से भी आपको लगता है कि वो नेता किसी एक कौम की बात करता हो? नहीं, वो नेता संविधान की बात करता है, वो नेता अधिकार की बात करता है। तो मेरे उत्तर प्रदेश वासियों, ये सुनहरा अवसर हम लोगों को मिला है कि ऐसे पढ़े लिखे, ईमानदार, शरीफ, मानवता प्रेमी, देश प्रेमी, जिनके दिलों में हिंदुस्तान धड़कता है, ऐसे नेता बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के हाथों को मजबूत करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना, किसी से बहस नहीं करना है। चुप जाकर अपने अपने विधानसभा में पतंग वाले बटन को दबा देना। आप विश्वास दिलाता हूं आपको कि जो चीजें आपको अब तक मिलनी चाहिए थी, जो नहीं मिल पाई, वो सारी चीजें हम ओवैसी साहब के सिपाही आपको दिलाने का काम करेंगे। आपने देखा आज महंगाई चरम पे है, गैस सिलेंडर हजार पार, पेट्रोल शतक पार, सब्जियां आप देख सकते हैं किस रेट में चल रहा है। आम लोगों का जिंदगी जुभर दुभर हो चुका है, वो जी नहीं पा रहे हैं। लेकिन इस लोग मुद्दे को भटकाना चाहते हैं, लटकाना चाहते हैं और आप तो हमें और आपको सोचना होगा कि ये महंगाई कैसे खत्म होगी, बेरोजगारी कैसे खत्म होगा। जब भी कोई लड़का अगर छात्र अपने शिक्षा की बात करे तो आप उसे टुकड़े टुकड़े गैंग कह दो, किसान अपने हक की बात करे तो आप थार गाड़ी से उसे कुचल दो। ये कहां का न्याय है? जब भी किसी ने सरकार के खिलाफ अपने आवाज को बुलंद किया, उसे दंश झेलना पड़ा। हमने आपने देखा कि हमारा नेता जब मजबूती के साथ इस उत्तर प्रदेश की सरजमी में सोए हुए लोगों को जगा रहा था और जब देखा कि लोग जग गए हैं तो उनकी हत्या करने का प्रयास तक करने का काम इन जालिमों ने किया। लेकिन मैं अपने भगवान श्री कृष्ण का शुक्रगुजार हूं, धन्यवाद देता हूं अपने भगवान को, धन्यवाद देता हूं अल्लाह को कि आज हम सबका रहनुमा सुरक्षित है, हमारे बीच है और हमारे हक की लड़ाई को अंतिम सांस तक लड़ने को तैयार बैठा है। वो डरने वाला रहनुमा नहीं है मेरा, वो आपको डर से निजात दिलाने के लिए आया है। वो नेता बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब आपके अंदर से जो भय है उस भय को निकालने आए हैं। वो आपको बताने आए हैं कि ये हिंदुस्तान सबका है, किसी एक का नहीं है। आप देखते हो कैसा कैसा माहौल तैयार करने का काम करते हैं ये लोग। इन देश की खूबसूरती तभी है जब मंदिर में घंटा बजे, मस्जिद में हो अजान, गुरुद्वारा में गुरुवाणी हो, तब जाके बेहतर होता है मेरा हिंदुस्तान। लेकिन ये लोग सिर्फ लाश की राजनीति करते हैं, खून की राजनीति करते हैं, घोटाले और भ्रष्टाचार की राजनीति करते हैं। और मेरा नेता स्वच्छ साफ छवि का नेता, पांच वक्त का नवाजी नेता, जो पांचों वक्त नमाज पढ़ेगा वो इंसान से प्यार करेगा, वो इंसान को दर्द को अपना दर्द समझेगा। इसलिए मेरे साथियों, मेरे अपील को आप स्वीकार करें। नौजवानों, बुजुर्गों, छात्रों, जहां तक मेरी आवाज जाती हो इस आवाज को आप जरूर पहुंचाएं। जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकता है इस आवाज को लोगों के घर घर तक पहुंचाने का काम करें आप, क्योंकि अगर आज इस उत्तर प्रदेश की सरजमी पे बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का सम्मान हम लोग नहीं कर पाए तो इतिहास हमें और आपको माफ नहीं करेगा। इसलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने अपने विधानसभा में पतंग चुनाव चिन्ह के बटन को दबाकर भारी मतों से अपने सिपाही को, अपने सेवक को चुनने का काम करेंगे। और विश्वास दिलाता हूं कि AIMIM का कोई भी प्रत्याशी, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का कोई भी प्रत्याशी विधायक बनने नहीं आया है, वो आपकी सेवा करना करने आया है, वो आपके लिए लड़ने और मिटने आया है। आप एक बार मौका दे के तो देखें, आपको एहसास हो जाएगा कि वाकई ओवैसी साहब का सिपाही सच्चा और ईमानदार है। जय हिंद, जय भारत, जय भीम, जय भीम।